नमस्कार, मैं प्रिया राज, आप देख रहे हैं ek news 24। केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान पार्टी के स्थापना दिवस खत्म होने के बाद अब सबसे ज्यादा सक्रिय दिख रहे हैं और सक्रिय के साथ साथ कहा जाए तो अब पार्टी के बड़े नेताओं पर लगाम भी लगा रहे हैं, डांट फटकार भी लगा रहे हैं और काफी चुनौतीपूर्ण कार्य भी कर रहे हैं। आखिरकार केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान के तेवर अचानक से कैसे बदल गए, जबकि वो नेता जो अपने पार्टी के लोगों को, अपने संसदीय लोगों को भाई बहन के रिश्ते से निभाते थे और कहा जाए तो बड़े बुजुर्ग का उन्हें बड़े पैमाने पर दर्जा भी देते थे, लेकिन इस वक्त चिराग पासवान के तेवर बदले नजर आ रहे हैं। आखिरकार क्या कुछ मामले हैं, आज तमाम मुद्दों पर बातचीत करेंगे। बातचीत के लिए मेरे साथ मेरे सहयोगी इस वक्त विकास भी मौजूद है। विकास जी, जिस तरह से केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान कुछ बदले नजर आ रहे हैं, कहा जाए तो पार्टी पार्टी के बड़े नेताओं पर अब नकेल कसने के कार्य के साथ साथ उन्हें बड़ी चुनौती भी दे रहे हैं, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, चिराग पासवान की पार्टी लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास जो है अपना स्थापना दिवस मनाने जा रही है और ये स्थापना दिवस जो है गांधी मैदान में मनाया जाएगा।
जी।
अब पूरी गांधी मैदान भरने की तैयारी है, लेकिन स्थापना दिवस समाप्त होने के बाद में चिराग पासवान अपने पार्टी पर बड़ा एक्शन लेंगे और इस एक्शन के बाद में पूरी की पूरी पार्टी जो है वो नए ढांचे में, नए स्वरूप में आपके सामने निकलकर सामने आएगा। तो अब आप सोच रहे होंगे कि आखिरकार चिराग पासवान ऐसा क्या कुछ करने जा रहे हैं कि पूरी चिराग पासवान की जो पार्टी है वही बदल जाएगी। तो आज हम एक-एक नेता का नाम बताएंगे आपको, एक-एक नेता के बारे में बताएंगे जिन पर चिराग पासवान बड़ा एक्शन लेने जा रहे हैं और इसके पीछे की बड़ी वजह क्या रहेगी हम आपको वो भी बताएंगे।
जी।
देखिए, चिराग पासवान इन दिनों सुर्खियों में है। सुर्खियों में रहने का अलग-अलग कारण भी है, जो कारण आप सबके सामने है। लेकिन चिराग पासवान अब अपने पार्टी पर बड़ा एक्शन लेंगे। 22 तारीख को चिराग पासवान की बड़ी बैठक हो रही है, पटना में ये बैठक हो रही है और इस बैठक में खुद चिराग पासवान भी मौजूद होंगे और महत्वपूर्ण बैठक मानी जा रही है। लेकिन उस बैठक के बाद पार्टी का स्थापना दिवस होगा और उसके बाद चिराग पासवान बड़ी कार्रवाई करेंगे। अगर चिराग पासवान सबसे बड़ी कार्रवाई कर रहे हैं तो राजू तिवारी पर। जी हां, हमारे सूत्र जो जानकारी दे रहे हैं वो पुख्ता जानकारी है कि चिराग पासवान अपने पार्टी में बड़े फेरबदल कर रहे हैं, जिसके बाद पार्टी के कई दिग्गज नेता जो हैं वो किसी दूसरे पार्टी में भी आपको नजर आ सकते हैं, इसका भी संशय बना हुआ है।
जी विकास जी, लेकिन विकास जी, जिस तरह से चिराग पासवान उनके पिताजी ने अपने पार्टी को जैसे रचा है, कहा जाए तो पिछले चेहरे को चिराग पासवान भी अपने पिता के समान ही मानते थे, लेकिन ये जो बड़ी बात और बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है कि अब पार्टी के लोगों को वो चुनौती देने लगे हैं, डांट फटकार लगाने लगे हैं, तो कहीं ना पार्टी में टूट की भी बातें आ सकती है, या फिर हो सकता है कि जो पार्टी के बड़े नेता है वो उनका दामन छोड़ किसी और पार्टी में शामिल हो जाए, क्योंकि इन दिनों कई पार्टी कहा जाए तो काफी सक्रिय दिख रही, चाहे बात की जाए जन पार्टी की ओर से हर नेताओं को लुभान्वित करने का इस वक्त कार्य करे तो चिराग पासवान की भी पार्टी से कई नेता का वहां जाना भी हो सकता है।
बिल्कुल। देखिए, अगर हम सबसे पहले बात कर ले चिराग पासवान की पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष राजू तिवारी की।
जी।
राजू तिवारी बीते दिनों जब स्वर्गीय रामविलास पासवान जी का पुण्यतिथि मनाया गया था, आप सबको याद होगा कि चिराग पासवान पटना पहुंचे थे, पटना से खगड़िया पहुंचे थे, जहां पर उनके पुराने घर हैं, पुराना आवास है, वहां पर वो अपने पिताजी का धूमधाम से, यानी कि शहरबन्नी गांव का मैं जिक्र कर रहा हूं, वहां पे धूमधाम से वो अपने पिताजी का पुण्यतिथि मनाए थे।
जी।
लेकिन जब चिराग पासवान एयरपोर्ट पर पहुंचते हैं, देखिए इसकी पूरी जानकारी हमें है, कई लोग हमें फिर से कमेंट करेंगे कि आप लोगों को ये सब चीज़ें कैसे पता, तो मैं आपको बता दूं कि यही हकीकत है जो हम आपको बता रहे हैं।
कैसे पता चला?
चिराग पासवान जी पटना एयरपोर्ट पर पहुंचते हैं, मीडिया नदारत होती है, भीड़ नदारत होते हैं, मीडिया चार पांच होते हैं बस, उससे ज़्यादा मीडिया कर्मी नहीं होते हैं, जिसको लेकर चिराग पासवान ने अपने पार्टी के बड़े नेताओं को एयरपोर्ट से लेकर घर तक डांट फटकार लगाया, यहाँ तक कि गाली गलौज भी हुआ उसमें।
जी। बिल्कुल।
अब ये जानकारी हमें है इसलिए हम बता रहे हैं। चिराग पासवान और किन कारणों से गुस्सा हुए थे? चिराग पासवान का कहना था कि पटना में पोस्टर बैनर क्यों नहीं लगे मेरे पिताजी का।
जी।
अरे भाई, पटना में पोस्टर बैनर नहीं लगे, पार्टी फंड से आप पैसा जारी करेंगे तब ना पटना में पोस्टर बैनर लगेंगे। कब तक नेता फ्री में आपके झंडा ढोते रहे और कब तक नेता अपने जेब से आपका पोस्टर और बैनर पूरे पटना में लगाते रहे। हाँ, एक ये हो गया। अब राजू तिवारी पर बड़ी कार्रवाई इस वजह से हो रही है। देखिए, राजू तिवारी का तीन साल का जो कार्य था वो पूरा हुआ। राजू तिवारी ये चौथा साल चल रहा है, लगातार राजू तिवारी चार साल से पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष बने हैं।
जी।
वैसे में चिराग पासवान ने राजू तिवारी के लिए दो फार्मूला तैयार किया है, plan A plan B. Plan A में राजू तिवारी का लिए क्या कुछ है हम आपको बता दें पहले। देखिए, प्लान ए में है कि अगर पार्टी का स्थापना दिवस जो मनाया जा रहा है ये पूरी तरीके से सफल रहती है तो राजू तिवारी को कहा जाएगा कि हम तीन साल के लिए प्रदेश अध्यक्ष बनाते हैं, आप चार साल रह गए, अब नए चेहरे को मौका दीजिए, आप पीछे जाइए। प्लान ए है।
जी।
प्लान बी राजू तिवारी के लिए है कि अगर पार्टी का स्थापना दिवस सफल नहीं होता है, जो गांधी मैदान भरने का जो इन्होंने निश्चय किया है अगर वो नहीं हो पाता है तो राजू तिवारी पर बड़ा गाज गिरेगा।
जी।
राजू तिवारी पर डांट फटकार लगा के राजू तिवारी को पद से सीधा हटा दिया जाएगा। यानी कि प्लान ए प्लान बी तैयार राजू तिवारी के लिए।
जी।
अब उसके बाद में हुलास पांडे जी जो विधायक बनना चाहते हैं, सोच रहे हैं कि टिकट मिलेगा, पर ऐसा कुछ होने नहीं जा रहा है। हुलास पांडे जी को टिकट भी नहीं मिलेगा, ये भी हुलास पांडे को भी पता है।
बिल्कुल प्रकाश जी।
पार्टी के अंदर खाने क्या कुछ हो रहा है ये भी पता है। अब हुलास पांडे पर भी एक्शन हो रहा है, हुलास पांडे को भी संसदीय बोर्ड से हटाया जा सकता है, जो हमारे सूत्र जानकारी दे रहे हैं, और उन्हें भी हटाकर वहां भी नए चेहरे को, यानी कि दो महत्वपूर्ण सीट, दोनों सीट पर नए चेहरे।
बिल्कुल।
अब तीसरा तीसरा मुख्य प्रवक्ता राजेश भट्ट जी। जी हाँ, राजेश भट्ट जी को भी हटाया जा सकता है, जो हमारे सूत्र जानकारी दे रहे हैं। यानी कि पार्टी के तीन धरोहर राजू तिवारी, हुलास पांडे, राजेश भट्ट, ये तीन ऐसे चेहरे जब पार्टी टूटी थी या चिराग पासवान सड़क पर आ गए थे, तब से चिराग पासवान के झंडे को ढोने का काम किया और चिराग पासवान के झंडे को ढोकर आज पांच सांसद वाली पार्टी बनाई।
जी।
लेकिन चिराग पासवान अब इन लोगों पर बड़ा एक्शन ले रहे हैं, बड़ा एक्शन लेते हुए इन लोगों को पद से हटा रहे हैं। उम्मीद तो था तीनों को कि सांसद बनेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ।
जी विकास जी।
उम्मीद अब बचा है कि विधायक बनेंगे, पर टिकट देने नहीं जा रहे हैं चिराग पासवान, क्योंकि टिकट क्या करने जाते हैं वो सबको पता है। अब उसके बाद में आपको ये भी पद से हटाया जा रहा है। अंदर खाने और क्या बात चल रहा है कि जो राष्ट्रीय कार्यकारिणी में अभी नाम जा रहे हैं, वहां पे नाम सांसदों का क्यों जा रहा है, हम लोगों का नाम क्यों नहीं जा रहा है?
जी।
जो वो तो सांसद हैं ही, ऑलरेडी एक सीट पर बैठे ही हैं, उनको पूछ हो ही रहा है।
जी जी बिल्कुल।
तो बाकी जो इन लोगों को आप टिकट भी नहीं देंगे तो इन लोगों को आप आगे कीजिए ना भाई। इन
जो पार्टी में लोग शामिल है, जो आम आदमी है, वो चाहते हैं कि अब हमें भी चमकाया जाए। जी।
बिल्कुल बिल्कुल, लेकिन ऐसा कुछ हो नहीं रहा है पार्टी में। अब इसको लेकर पार्टी के जो नेता हैं वो नाराज हो गए हैं और नाराजगी की वजह ये भी बनेगी कि चिराग पासवान जैसे ही ये कार्रवाई करेंगे वैसे ही चिराग पासवान का कहीं पंडाल जो है टेंट, अब सोच रहे होंगे कि टेंट किसने लगाया, तो हम नाम नहीं बता रहे, लेकिन जो टेंटवा लगा है वो टेंटवा भी उखड़ने का खतरा है चिराग पासवान का।
नाराज हो गए। जी।
जिस टेंट में के नीचे चिराग पासवान बैठकर पीसी करते हैं और तमाम लोगों को बैठाते हैं, कहीं वो टेंट भी ना उखड़ जाए, क्योंकि वो टेंट भी किसी और के सौजन्य से लगा हुआ है, किसी और के पैसे से लगा हुआ है। तो अब चिराग पासवान जी सोचे कि उनकी पार्टी किस तरीके से गर्क में जा रही है।
बिल्कुल।
अब चिराग पासवान जी या चिराग पासवान के जो सपोर्टर है, जैसे ही ये खबर चलेगी तो गरियाने का शुरू करेंगे, कहेंगे कि ये सब चीज़ें आप लोगों को कैसे पता चल जाता है। तो भाई पता चल जाता है, हमारा काम ही है खबर निकालना, हम बहुत अच्छे तरीके से खबर निकालते हैं। और चिराग पासवान जी जो सब कुछ सोच रहे हैं कि हम कर लेंगे, और किन्हें किन्हें बनाया जाएगा, प्रदेश अध्यक्ष राजू तिवारी जी को हटाकर सीधा सीधा उस जगह पर चिराग पासवान के माननीय जीजा जी अरुण भारती सह जमुई के सांसद को बैठाया जाएगा। उसके बाद हुलास पांडे जी के भी जगह पर सीधा सीधा पासवान समाज के व्यक्ति को बैठाया जाएगा। उसके बाद बचते हैं मुख्य प्रवक्ता राजेश भट्ट जी, उनको भी हटाकर मुस्लिम चेहरे को बैठाया जाएगा। यानी कि समझ रहे होंगे कि मैं मुस्लिम चेहरा बोल रहा हूं तो किसका नाम ले रहा हूं। खबर तो ये भी है कि वेद जी जो इस वक्त बिल्कुल खामोश गए हैं, वेद जी कहाँ गए हैं पता ही नहीं चल रहा है, उन पर भी एक्शन हो रही है। अब वेद जी सोच रहे होंगे कि अब हम क्या करें भाई, एक्शन हो रहा है तो अब हम किधर जाए।
जी।
तो वेद जी भी अब यही चिंतन मंथन में लगे हुए हैं। लेकिन पार्टी के ये ऐसे नेता थे जो पार्टी के बुरे वक्त में साथ दिए और चिराग पासवान का अच्छा वक्त आते ही चिराग पासवान जो है इन लोगों को अब साइड कर रहे हैं।
जी।
साइड करने का कारण क्या कुछ रहा, हमने आपको ये भी बताया।
जी बिल्कुल, आपको बताया। तो जैसा कि अभी आपने सुना है कि विकास जी ने बहुत बड़ी खुलासे कर दिए, जो सूत्रों के हवाले ये सब बातें पता चली है उन्हें।
कई बातों में देखा जाए तो चिराग पासवान भले ही अपने नेताओं, कार्यकर्ता और पार्टी की तारीफें करते नहीं थकते हैं, लेकिन जो वीडियो निकलकर सामने आती है, कहा जाए कि पटना आते ही वो अपने कार्यकर्ताओं के साथ किस तरह से व्यवहार करते हैं, डांट फटकार लगाते हैं। पटना में उनके पिताजी का पोस्टर नहीं लगता है, उसे लेकर वो पार्टी के लोगों पर झड़प उठते, ये बड़ी बात हो जाती है। लेकिन जो चार नाम विकास जी ने हमारे समक्ष रखा जो हटने वाले हैं और उनके जगह किन चेहरे पर लोग का मुहर लगने वाला है, ये बड़ी बात हो जाती है। लेकिन देखने वाली बात हो जाएगी कि वाकई चिराग पासवान इसी तरह अपने पार्टी के बड़े नेताओं और नए चेहरे को लेकर के इसी तरह तमाम चीजें फैसले लेते रहेंगे तो ये कहीं ना कहीं पार्टी की चूट में सबसे बड़ी बात हो जाएगी। तो आज के लिए इतना ही, ऐसे तमाम खबरों के लिए बने रहिएगा ek news 24 पर। धन्यवाद।